वाज टाउन कर पुतर है गाइज एक दुख की खबर है ये वर्ल चलतो रही है लेकिन देखो तो मैंने सोचा कॉपी कर लू वर्ल तो इसलिए मैंने कॉपी करने का भी देखा तो क्से प्राव देखो क rozp से कि गायज ये बहुत बहुत बुरा हुआ बहुत को काई से मतलब और भश दसें बुरा हो रहा है मेरे साथ तो बाभ़ा जमी फिर से नहीं शुरूओा बिल्कुल नहीं करूंगा बिल्कुल तो इस लिए गाइज मैंने सोचा है कि हम एसी एक वर्ल्ड सी में बना ले तो गाईज हम सिल्क टट से करने वाले थे लेकिन वो तो अब गया मेरे टाबलेट की स्टोरेज खतम हो गई थी लेकिन मैंने अब वापिस बहुत कुछ डिलीट किया तो अब यह लास्टाइम ट्राय कर रहा हूं प्लीज नहीं होगा वाईज यह गाईज हमारी पूरी मेहनत मिट्टी में चली गई अब पूरा दिन बैठके यही करो बस चलो अब लास्टाइम देखते है गाईज यह नहीं होगा तो मुझे फिर से एक बार क्रियेटिव में बनानी पड़ेगी एक वर्ड चलो डिलीट हो गई है तो गाईज मैं मिलता हूं दस साल के बाद मतलब यह वर्ड बनाने में कितने कितना टाइम लग सकता है आप सोचो हाँ गाईज और हमने सीट डाल के चीटिंग की थी हो भी चीटिंग अब ठीक हो सकती है अगर हमने इस बार मैं बिना यह डाल के सीट डाल के क्रियेट करता हूं और मैं वैसी सेम-to-same कोबल स्टोन की बनाता हूं कैस तो यह पूरी की पूरी वर्ड तयार वाट क्या हो गया है ये एक एंबी तो गया है गाईस ये क्या हो रहा है मेरी माइनक्राफ्ट ही फेक हो गयी है क्या सब कुछ डिलीट कर देता हूँ मतलब माइनक्राफ्ट ही फेक हो गयी मेरी पूरी ये क्या माइनक्राफ्ट डिलीट हो गया तो कैस मैं देखता हूं और आपको बताता हूं तो हेलो दोस्तों वेल्कम टू माई चैनल डिजिटल गेमर वन्स अगें तो हां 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 भाई हां पोलार बैर्स का जो आखरी वाला पार्ट था उसमें मेरा स्कॉर 64 है क्योंकि यह मैंने नई वर्ल्ड बनाई है जैसे कि आप पता है और मैंने सब सेम टू सेम किया बस इतर जगाने थी लें रड़ ऐसे लगा दिया ड्रेगन येड और वह बैनर्स तो मैंने थोड़ी प्रोग्रेस किया गाइस प्रॉमिस मैंने वह सर्वाइवल में किया तो मैं आपको आपको दिखाने से पहले आखे बन कर लीजिए in three and two and one and it's there मैंने सबको चारेंज किया यह डर्ट का और यह है वो सप्राइज गाइस मैंने प्रोग्रेस की दो तीन चार बार नेदर में जाना पड़ा इसे रिपेर करना पड़ा और गाइस सही का सप्राइज ही है कोल देखो भई तुम बस कोल की माइनिंग पर गया था मुझे जिन्दगी बर कोल माइनिंग नहीं करनी इसलिए अब भी गया था इधर 64 थे 64 64 64 जिन्दगी बर का कोल आ गया है तो आज मैं सोच ला था कि आसे शेल कर है ना शेल मिला मुझे आरेंज करते वक्त तो मेरे पास चेस्ट नहीं है क्या बना लेते हैं और मैंने भी की थी क्या है उसका नाम चीजी तो चीजी ने भी बहुत स्यादा वूड कलेक्ट की थी तो अब हम इधर क्राफ्ट करेंगे एक दो चेस्ट और इसको हम ऐसे रखेंगे जरूर कर वक्स कलरड वाला किसा मनाते है एक मिनिट शलक इस यह मैं ग्रीन वाला बनाऊंगा जरूर ओ पिंक इसा बनाते है उसके लिए ओके पिंक डाय और ग्रीन डाय चाहिए होगी हमी हमें तो गाइज वो तो आसानी से मिल जाएंगे हमारे बॉक्स में तो गाइज मैं मिलता हूँ कलेक्ट करने के बाद तो दोस्तों मैंने देखा की ग्रीन डाय कैसी बनती है मुझे नहीं मिला तो मैंने कैक्टस को पीगला दिया देको प्रूफ फरनेंस भी जल रहा है वाट दा यार मैंने चल रहा था यार भी जाएंगे ना होका डाय की बनती है यह तो इसले हम हड़ी का इस्तेमाल करनेवाले हड़ी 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 तो नहीं हुई ना यार गाइज मैं माइनक्राफ्ट की गेम तोड़ दूँगा वही तो टू एंड हाफ स्टाक्स ऑड़ी थी हमारी पास चलो वाइट डाइस से बन जाएगी वाट स्लाइम ब्लॉक मुझा लगा स्लाइम में बना रहे हैं यहाँ पर हमें बॉन मील तो नहीं वाइट डाय के लिए वाइट फूल अरे लेकिन इससे भी नहीं बना सकते क्या बॉन मील से वाट आइट आइट ओ यह ऐसा होता है ठीक है एक दो तो आब इससे एक दो इससे इस एक दो एक होडा दो क्या हो रहा यह क्यों नहीं हो रहा है यह क्रिछक्ण रों हòng चलenden गोरे ररी व्वारा है यहीं क्यों ले फάख जैक्ण ऊंट और हमने इसे यूज किया लेकिन पिंग को हमने नहीं यूज किया पिंग को किया मेरे साथ से किया हाँ इसे फेग दो एक सेकेंड गाइस मेरे माइंग्राफ कर मेरा स्क्रीन रेकॉर्डर इतना हैं क्यों हो रहा है पता नहीं यहाँ नहीं है रेकॉर्डिंग चालो है क्योंकि हुए ना गाइट मैं कुसम से कह रहा हूँ मैं मैं चैनल फोड़ दूंगा मेरा खुद का वैसे नहीं पोड़ सकता लेकिन चल कर शलकर शेल बच्चे दो लाइम शलकर बाक्स हम एक घर पर रखेंगे और एक लेकर गूमेंगे एंडर चस्ट भी या लेकिन यह वहना चाहिए सिल्क टच से तोड़ेंगे बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेनी हमें हमेशा सिल्क टच भी हम अपने साथ रखनी चाहिए मेरे इसाब से लिकिन मैं आयन वाली रखूंगा में डायमंड वाली वेशने करने हैं और हाँ गाइस मेरी एक बुक्स से मैंने यह बना लिया एफिश यहां पर निकाल कि हम यहां पर रखने वाल है यहां पर हाँ गाइस यह देखो मैंने आरेंज किया तो क्या लग रहा है और फृष तोड़ यह रह गया और मैंने अब भी फोर्चुन थरी को रिपैर किया तो कैसे ब्रैंड न्यू लग रही है गाईस और अब हम इसे यहां पर रखने और इधर से यहां पर डाल देंगे तो अब इसकी भी यहां पर प्रूज देते हैं नो प्रॉब्लम यहां पर यहां डिया ओके गाईस व्यार रेडी ना तो अब हमें इसे बस तोड़ना है प्लीज आजा ओ यह ठीक से ओके गुड़ यह बहुत अच्छा लगता है मुझे क्या भाग मस्ते ना गाईस क्या क्यूट लग रहां देखो कुछ एंड़चेस्ट भी है और यह भी है तो नो प्रॉब्लम आप हम प्रो हो चुकिया तो और आज क्या करने वाले थे हैं आज गाईस नाम मैं आज मेरे पॉलार बैर्स का घर एक्स्टेंड करने वाला हूं तो उसके लिए सबसे पहले आइस जूनते आइस की तो मैंने टूजी थी आइस काप है यार विल्डिंग माटेरीयल केस में डाली ना मेरे इसाब से यहाँ पर नहीं है यहाँ पर टो नहीं है यहां पर आईस होने चाहिए नहीं है वह दहल मैंने कहां पर रख दी गाइज यहां पर एक मिनिट रेकॉर्डिंग तो स्टॉप नहीं हुई हां ओके यह फुल डर्ट से बढ़ा हुआ है और यह भी नहीं इधर भी नहीं यह तो फूड का इधर ओविएसली नहीं तो फिर आइस गई कहां मिस्ट्री मिस्ट्री मि आइस गायब हो गई है क्या करूं मैं गाइज आइस डूनने के बाद मैं मिलता हूं तो गाइज एक सेकेंड ओके रेकॉर्डिंग शुरू है तो गाइज मुझे आइस मिल गई मैं इतना बेवकूफ हूं ना मैंने एक चेस्ट में ऐसे चुपा के रखी थी कि कभी सब्सक्राइब को लेकर मैं आपको बता रहा हूं यहां पर देखते हैं रही मैंने रखी तो चलो अब सही जगह पे तो है अभी तो क्या हो रहा है यह पता नहीं मुझे मैं बूल रहा हूं बार बार जगे उनकी रात को आई तिंक घर के अंदर ही हो नहीं इतना क्या हो रहा है मैं बहुत दिन से सोया नहीं हूं लेट चडवाक और गाईज आप सोच रहा हूंगे फिर तूने लाइम का यह क्यासे बनाया बेड ग्रीन बेड कैसे बनाया तो गाईज वह जब हमारा वर्ड पहले के सिख सिख सीड पर था तभी चीजी में डेजर्ट विलेट से चोरी किया था सोचो गर पर इतना बूल पड़ाया और डेजर्ट विलेट से चोरी कर रहे है खुद सोचो और यह यलो विलेज मैंने अपने विलेट से चोरी किया था तो सोचो हम लोग कितने बड़े चोर होंगे डाकू गुंडे तो चलो अब हम आइस लेता है सिल्क टच आज से आना मैं डाइमन की सिल्क टच हमेशा नहीं रखूंगा आयन की हमेशा रखूंगा ल देखो क्या खतर नाक है अरे मेरे आरोज क्यों नहीं जा रहा है गाईज यह मेरे को बहुत बुरा लग रहा है अब देखो खुद देखो कि यह क्यों नहीं लीव हो रहा है क्या भी हो रहा है कि मेरे को क्रोस बो चलाना नहीं आता है तो चलो पोलार बेर के आपी जाते हैं एक सेकंड गाइस मुझे शक हो रहा है रेकॉर्ड इंग चाल रही है या नहीं और गाहिस मैंने ना ब्लॉक्स लगा लगा के उपर गया था मैं एक्सपी पर क्या बर्व जमी हुई है आप सोच भी नहीं सकते तो मैं सोचना था इसको थोड़ा सा एक्स्टेंड कर दू आगे के लिए यह कि क्या डी स्पॉन हो गए क्या ओ भाई डी स्पॉन होगी वो नीम किदर है मेरा जल्दी चली से डी स्पॉन नहीं होना चाहिए गाइस यह डी स्पॉन हुआ तो मेरे हद है काई हद लिटरली मैं हद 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 है हद सच्छी मैं यार हद क्रॉस कर दी इन्होंने चलो अब जल्दी से अन्विल तो हमारा वैसे भी थोड़ा तूट चुका है जल जल्दी नेम टाग यहीं पड़ावागा कही तो ओ नो नेम टाग जल्दी मिल जा मैं मर जाओंगा गाइस मैं अब और अर्गेनाइस सो किया है पूरी तरह से लेकिन कुछ चीज है अभी भी मुझे नहीं मिल रही है पता नहीं क्यों यहापे नेम टाग है नाव एक सेक्ड स्टार्टिंग से उपर नेम टाग नहीं है इधर नेम टाग नहीं हो सकता है इधर डर्ग वेड अ मिन यहापे स्टिक्स हो के यहाँ ठीक से देखता हूं नेम टाग है या नहीं वेर इस माई नेम टाग वधाल इस देखता है नेम टाग के दर है भाई यह नेम टाग अरे मैंने देखिये तो त्याब भी यह क्या हो गया मैंने अब भी तो देखिये थे नेम टाग यार गाइज यार सही यार सही में आर्यू किदिंग में अरे नेम टाग नेम टाग यहाँ पे तो नहीं है नहीं है यार किदर है हद कर रहे हो यार माइन क्राफ्ट वालो मेरे चीजे गायब करके हद ना करो चलो डूनते हैं गाइज मैं मिलता हूं नेम टाग डूने के बाद हुआ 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 है